Hello friends, हमारे चैनल में एक बार फिर से आपका स्वागत है। आज के वीडियो में हम एक kurti के लिए stylish सा नेकलाइन बनाना सीखेंगे। चलिए स्टार्ट करते हैं। तो ये मेरी रेगुलर cutting कटी हुई है kurti की और ये देखिए इस तरह मैंने इसे फोल्ड कर रखा है। अब फोल्डेड साइड से मैंने साढ़े तीन इंच का नेक की विड्थ ली है। अब इस जगह से 6.5 इंच पे नीचे की तरफ मैंने एक निशान दिया है। आप सात इंच तक लें, सात इंच तक ज़्यादा अच्छी फिनिशिंग आती है। अब यहाँ से भी मैंने साढ़े तीन इंच पे निशान लगाया है और यहाँ एक स्ट्रेट लाइन खींच देंगे। अब इस जगह से आप आधा या एक इंच ले सकते हैं। मैंने एक इंच पे लगाया है, पर आधा इंच पे भी अच्छी फिनिशिंग आती है। और इस तरह हल्की सी गोलाई दीजिए। अब हम इसकी cutting कर लेंगे। तो पहले हम ये ऊपर की गोलाई की cutting करेंगे। अब हम इस लाइन को काटेंगे तो उससे पहले हम इसे इस तरह खोल लेते हैं और अब हम सिर्फ एक तरफ से इस लाइन की cutting देंगे। ये हमारी cutting लग चुकी है, इस तरह लग रही है। अब हमने एक कपड़े का पीस लिया है, इसकी लेंथ और विड्थ 10 इंच है, पर मैं आपसे कहूँगी आप 11 इंच लें क्योंकि मेरे पास फैब्रिक थोड़ा कम था। और सेम उसी नाप का मैंने इंटरफेस लिया है। अब इन दोनों को इस तरह एक दूसरे के ऊपर रख के चिपका देंगे। तो ये देखिए मैंने दोनों पीसेस को आपस में चिपका दिया है और साइड साइड पे मैंने क्वार्टर इंच का लाइन बना दी है तीन साइड पे, एक साइड पे नहीं बनाई है। तो आप आधा इंच का गैप दें क्योंकि मेरे पास कपड़ा कम था तो मैंने क्वार्टर इंच का ही लाइन खींचा है, पर आप आधा इंच का दें। अब हम इसको इस तरह बीच से फोल्ड करेंगे और सेंटर निकाल लेंगे। ये है सेंटर पॉइंट। अब हम इसे kurti के कपड़े से जोड़ेंगे। तो ये हमारी kurti की नेकलाइन का सेंटर पॉइंट है। Kurti का सीधा साइड है और कपड़े का सीधा साइड है, दोनों को मिलाते हुए हम इस तरह रखेंगे। और अब हम यहाँ साइड साइड पे सिलाई दे देंगे। ये देखिए हमने सिलाई एक तरफ से शुरू की, अब हम दूसरी तरफ जाएंगे और इस तरह पूरे नेकलाइन पे सिलाई दे देंगे। ये हमारी सिलाई लग चुकी है। अब हम इसकी cutting कर लेते हैं। इस जगह पे छोटे-छोटे कट्स दे दें। अब हम इस पार्ट को बाहर की तरफ निकालेंगे, यानी कि kurti के उल्टी साइड ले जाएंगे। तो यहाँ कॉर्नर पे भी कट दे दें और अब हम कॉर्नर्स को अच्छी तरह से बाहर निकालेंगे। तो किसी शार्प चीज़ की मदद से इस तरह कॉर्नर को बाहर निकाल लें और इस फैब्रिक के पीस को हम अपनी kurti के उल्टी साइड ले जाएंगे। तो ये देखिए ये kurti का उल्टा साइड है और इसे मैंने इस तरफ से प्रेस दे दिया है अच्छे से। अब ये जो आधा इंच का लाइन दी थी हमने साइड साइड में, इसे हम इस तरह फोल्ड करेंगे और स्टिच दे देंगे।
तो ये देखिए हमने साइड साइड पे कपड़ा फोल्ड करके सिलाई दे दी है और ये इस तरह लग रहा है। तो ये हमारी kurti का उल्टा साइड है, तो अब हम इसे सीधी तरफ मोड़ लेते हैं। तो ये है हमारी kurti का सीधा साइड, इसे भी हम प्रेस करके अच्छे से सेट कर लेंगे पहले। अब इस साइड में हम एक छोटा सा स्ट्रिप अटैच करेंगे। तो ये है मेरे पास एक स्ट्रिप और उसी सेम नाप का मेरे पास इंटरफेस भी है, उन्हें मैंने इस तरह चिपका दिया है दोनों को आपस में। इसकी विड्थ है साढ़े तीन इंच और इसकी लंबाई है दस इंच। तो इसे हम इस तरह बीच से फोल्ड करेंगे, प्रेस दे के अच्छे से दबा लेंगे। हम इस कॉर्नर को उठा के इस तरह साइड में लाएंगे और इसे सेट करके प्रेस कर देंगे और इस स्ट्रिप को हम इस जगह पे सेट करेंगे। तो आप एक इंच का बाहर निकालते हुए स्ट्रिप को अटैच करें। तो उससे पहले हम यहाँ ऊपर की तरफ हल्की सी नेकलाइन को फॉलो करते हुए गोलाई देंगे। तो ये देखिए इस तरह नेकलाइन को उसके ऊपर रखें और यहाँ पे चौक से निशान दे दें और इसको कट कर लें। ये हमने इसको कट कर दिया है। अब यहाँ पे हम स्टिच दे देंगे। तो ये देखिए हमने यहाँ स्टिच दे दी है। अब हम इसे सीधा कर लेते हैं। अब हम इसे यहाँ सेट करेंगे एक इंच का कपड़ा बाहर निकालते हुए। तो ऊपर की तरफ आधा इंच या क्वार्टर इंच का कपड़ा आप छोड़ सकते हैं, उसके नीचे से स्ट्रिप को लगाएं क्योंकि ऊपर की तरफ हम दूसरा शोल्डर भी जोड़ेंगे kurti का, इसलिए। अब हम दोनों पीसेस को आपस में जोड़ देंगे यहाँ पे एक स्ट्रेट सिलाई देके। ये देखिए यहाँ साइड साइड में मैंने सिलाई दे दी है, ये स्ट्रिप अटैच हो गया है। पीछे के इस एक्स्ट्रा कपड़े को आप कट कर दीजिए और इस तरह हमारा नेकलाइन तैयार है। ये जो फोल्ड है यहाँ पे हम एक छोटा सा टाँका दे देंगे और इस तरह बटन लगा देंगे और यहाँ साइड्स में भी हम कुछ बटन लगा के इसको डेकोरेट कर सकते हैं। तो ये देखिए इस तरह हमारा नेकलाइन बनके तैयार है। इसे बनाना बहुत आसान था, आप ज़रूर ट्राई करिएगा।
अगर आपको ये वीडियो पसंद आया हो तो मेरे वीडियो को लाइक करें, मेरे चैनल को ज़रूर SUBSCRIBE करें। मैं आपसे मिलूंगी अगले वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार।